नमस्पार भट्तो आपका फिर से स्वागत है इस यूट्यूब चैनल में जहांपर मैं आपके लिए लेकर आती हूं बहुत सारे उपाए वशीकरण के उपाए तो आज मैं आपको बताने जा रही हूं एक ऐसा ही वशीकरण का उपाए जिससे अगर आप अपनी प्रेमिका को भश में करना चाहते हैं चाहते हैं कि आपकी प्रेमिका चोड़ कर कहीं न घार आप अप से अपनी प्रेमिका कर सकते हैं प्रेमी पिक भी कर सकते हैं आपको बस इक बात का ध्यान रखना है कि अपने प्रेमी या प्रेमिका का आपके पास एक फोटो होना चाहिए उस फोटो पर आपको करना है वशिकरण और खिलानी है उग्षी मुंफली कच्ची मुफली खाते ही आपका प्रेमी आपके वश में होगा जी हाँ आपने सही सुना दोस्तों आपको पूरे विश्वास के साथ इस उपाय को करना है और ये उपाय इतना जादा कारगर है कि आपकी प्रेमी का या प्रेमी के मन में आपके लिए प्यार ही प्यार भर देगा और वो आपको छोड़ कर कहीं नहीं जाएंगे उनकी जिन्दगी में सिर्फ और सिर्फ आप होंगे अगर आप चाहते हैं कि आपकी प्रेमिका हमेशा के लिए आपकी हो जाए तो आप इस उपाय को कर सकते हैं दोस्तों याद रखें इसे किसी के साथ ऐसे ही मजाग करने के लिए खिलवार करने के लिए उपयोग में ना लाएं जिससे आप सच में महबद करते हैं चाहते हैं कि वो आपकी जिंदगी में हमेशा के लिए आ जाए सिर्फ उसी व्यक्ति पर आपको इस उपाय को करना है दोस्तों चाहे वो आपका प्रेमी हो या फिर वो आपकी प्रेमिका किस पर भी आप इसे कर सकते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो बेल आइकन को दबा दीजेगा जिससे कि आपको हमारे नए वीडियो की अपडेट तुरंत मिलेंगे दोस्तों कई बा अच्छे से मन में रखनी है की जो भी आप उपाय करने जा रहे हैं वह सही व्यक्ति के लिए कर रहे हैं और सही आपके मन में उसकी भावना होनी चाहिए अगर आप गलत भावना से कोई उपाय करेंगे तो वो उपाय नहीं काम करता है इस बात को अपने दिमाग में अच्छी तरीके से बठा लीजे कि जब आपका जो भी व्यक्ति है जिसे आप सच में चाहते हैं उसी के उपर ये उपाय काम करते हैं अगर आप किसी के साथ मजाग करना चाहते हैं उसकी जिंदगी के साथ खिलवार करना चाहते हैं तो ऐसा नहीं हो पाता है दोस्तों अब आपको क्या करना है ध्यान से देखिए आपको लेनी है थोड़ी सी कच्ची मुंफली थोड़ी सी का मेरा मतलब है दस दाने आपको बस लेने है बहुत जादा नहीं लेने है उसके बाद कच्ची मुंफली लेने के बाद उनको आपको तवे पर अच्छे तरीके से भून लेना λέ़। आपको घीतल का इस्तेमाल नहीं करना सिर्फ ऐसे उसको बhूनते जाना है बूने के बाद जब दिखे को मुंप़ली भून चुकी है उसका कलर हलका सा बदल चुका होगा अभ आपको इस मूंफ़ली के ऊपर पढ़ना एक मंत्र मंत्र है ओं काम देवादे więks व depends all-rånा अमुखंभ वश्यम् स्वाह नो उंकम की जगह पर आपको बोलना है अपनी प्रेमी का नाम जितनी देर तक ऐले उपनी देर आपको इस मतर का उचारंग करना है फोटो जो वेने आपको कहीति लेने के लिए फोटो आप अगर आपकी प्रे मीका नहीं है आपके आस-पास तब आपको फोटो की जरूरत नहीं है, आपको उन्हें ये मुंफली खिलानी है, मुंफली खिलाने से पहले आपको इस मंतर को एक बार दुबारा पढ़ना है और मुंफली के ओपर फूप मारनी है, जी हाँ, जब भी आप मुंफली खिलाने जाएं, उससे पहले आपको इस मंतर को एक बार पढ़ लेना है और उसके बाद उस पर फूब देना है मंत्र में अमुकम की जगे पर आपको बोल देना है अपनी प्रेमिका का नाम जिहां मान लिजे अगर आपकी प्रेमिका का नाम मांसी है तो इस तरह से बोलना होगा आपको ओम काम देवाए मांसी वशिकरन स्वाहा वश्यम या वशीकरण आप जो भी बोलना चाहें आप बोल सकते हैं ओम कामदेवाय मानसी वश्यम स्वाह इस तरह से आपको बोलना है और उसके बाद मुंभली अपनी प्रेमिका को खिला देनी है दोस्तों इससे उनका वशीकरण हो जाएगा और आपका काम बन जाएगा तो